Welcome back friends to our channel ScientificK. आज हम पढ़ने वाले हैं balancing a chemical equation. Last video में हमने chemical equation क्या होता है और उसे किस तरह से और ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बना सकते हैं ये सब पढ़ा था। आज हम chemical equation को बैलेंस करना सीखेंगे। सबसे पहले chemical equation बैलेंस करना क्यों ज़रूरी है? तो ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो एटम्स होते हैं केमिकल रिएक्शंस में, they can neither be created nor be destroyed. Chemical reaction जब हो रहा है तो एटम्स ना ही बन सकते हैं, ना ही हम उन्हें डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, सिर्फ उनका रीअरेंजमेंट होता है। ये कहा था डाल्टन एटॉमिक थ्योरी ने। साथ साथ में law of conservation of mass कहता है कि mass of reactants and products is always same. वो सेम रहेगा, जितना मास रिएक्टेंट्स का है उतना टोटल मास प्रोडक्ट्स का होगा। तो because of these two factors हमें केमिकल रिएक्शंस को बैलेंस करना होता है, क्योंकि वो नेचर में उसी तरह से होते हैं, बैलेंस होते हैं, अनबैलेंस्ड रिएक्शंस नहीं होते। और ये जो प्रोसेस है जहाँ हम रिएक्टेंट के एटम्स को इक्वल बनाते हैं प्रोडक्ट के एटम्स के हिसाब से, उसे कहते हैं हम बैलेंसिंग। और बैलेंसिंग करने के बाद जो इक्वेशन बनता है उसे कहते हैं बैलेंस्ड chemical equation. आपको एग्जाम्स में जो भी रिएक्शंस लिखने हैं वो बैलेंस्ड chemical equation होने चाहिए। जहाँ भी आप कुछ एग्जाम्पल्स लिख रहे हैं वहाँ आपको उसे बैलेंस करके लिखना है। बैलेंसिंग कैसे करते हैं कि जो फॉर्मूलाज हैं, एलिमेंट के फॉर्मूलाज हैं या सिम्बॉल्स हैं, उनके सामने हमें कोएफिशिएंट लगाना होता है। स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कहते हैं या सिंपली कोएफिशिएंट भी हम कह सकते हैं। तो कोएफिशिएंट लगा के हमें उन्हें बैलेंस करना होता है। जो इक्वेशन बैलेंस्ड नहीं होता उसे स्केलेटल chemical equation कहा जाता है। जो बैलेंस्ड है उसे बैलेंस्ड chemical equation, जो इक्वेशन बैलेंस नहीं है उसे स्केलेटल chemical equation कहते हैं। ये जो बैलेंसिंग होती है ये generally hit and trial method से हम करते हैं। और भी काफ़ी मेथड्स हैं बैलेंस करने के, बट आपके सिलेबस में हिट एंड ट्रायल मेथड दिया हुआ है और वो हम पढ़ने वाले हैं। इस मेथड को एरर मेथड, ट्रायल मेथड या इंस्पेक्शन मेथड ऑफ बैलेंसिंग भी कहते हैं। अभी हम स्टेप्स देखेंगे। पहला स्टेप है कि हमें स्केलेटल इक्वेशन लिखना है। हमें जो भी इक्वेशन दिया होगा जिसे बैलेंस करना है, ऑब्वियसली उसका स्केलेटल इक्वेशन दिया होगा, वो पहले, पहले से बैलेंस नहीं होगा, तो पहले उसे हमको चेक करना पड़ेगा कि वो बैलेंस है या नहीं। मोस्टली वो बैलेंस नहीं ही होने वाला है। कभी हो सकता है आपको वर्ड इक्वेशन फॉर्म में दिया हो, तो आपको इसलिए फिर उसका सिंबल, उसका फॉर्मूला पता होना चाहिए, तभी आप उसका स्केलेटल इक्वेशन लिख, लिख पाएंगे। तो जैसे अभी हमने ये एग्जाम्पल लिया है, इस एग्जाम्पल, ये जो एग्जाम्पल है ये स्केलेटल इक्वेशन का एग्जाम्पल है। स्टेप वन में हमने क्या किया, जो हमें इक्वेशन दिया है या वर्ड इक्वेशन दिया है उससे हम बनाएंगे, लिखेंगे skeletal equation. Step number two में हमें एटम्स काउंट करने हैं, रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट साइड दोनों में हमें काउंट करने हैं। तो इस तरह से एक टेबल हमने बना लिया जिसमें हमने पहले लिखे एलिमेंट्स, जो हमारा इक्वेशन है उसमें कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं। तो ये जो हमारा इक्वेशन है यहाँ पे क्या है, सोडियम यहाँ पे दिख रहा है तो हमने सोडियम लिख लिया। ये ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन हमने लिख लिया। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन हमने लिखा, हाइड्रोजन हम लिख चुके हैं। Then है सल्फर, सल्फर हमने यहाँ पे लिख लिया। फिर से है ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन तो हम पहले ही लिख चुके हैं। तो यही सारे फिर, अ, एटम्स जो है वो प्रोडक्ट साइड में भी रहेंगे, क्योंकि हमने अभी पढ़ा था कि atoms can neither be created nor be destroyed. तो यही एटम्स रिपीट होने वाले हैं प्रोडक्ट्स में। तो सारे एले-, अ, एटम्स हम लिख चुके हैं। अब हम करेंगे इनकी काउंटिंग। बच्चों की सबसे ज़्यादा गलती होती है काउंटिंग करने में। जब वो काउंट करते हैं रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट साइड्स में, काउंट करने के कुछ रूल्स होते हैं जिसे हम एक साथ नहीं समझेंगे, हम विथ रिएक्शन समझेंगे। तो ये आज का बैलेंसिंग का पहला वीडियो है। इसके बाद मैं एक और वीडियो बनाने वाली हूँ जहाँ हम एक थोड़ा दूसरा और थोड़ा सा इससे रिलेटिवली डिफ़िकल्ट वाला एग्जाम्पल लेंगे। बैलेंसिंग करना बहुत ईजी है, आपको अगर एक बार आ गया तो ये बहुत बहुत ज़्यादा ईजी रहने वाला है। तो यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, काउंट करेंगे। यह है सोडियम, रिएक्टेंट साइड हमको काउंट करना है और प्रोडक्ट साइड। ये है रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट। तो पहले हम सोडियम को रिएक्टेंट साइड में देखेंगे कि कितने हैं। तो यहाँ पे सोडियम ये एक ही जगह पे है और इसके सामने कोई भी कोएफिशिएंट नहीं लगा हुआ है, मतलब सोडियम कितना है, वन। तो हमने यहाँ लिख दिया वन। अब प्रोडक्ट साइड में हम देखेंगे ये है सोडियम, सोडियम के सबस्क्रिप्ट में है टू, इसका मतलब सोडियम कितने हैं, टू, और यहाँ सोडियम नहीं है तो सोडियम कितना हुआ, टू। अब हम हाइड्रोजन को काउंट करेंगे। यहाँ पर है एक हाइड्रोजन और यहाँ पे कितने हाइड्रोजन है, टू, और बीच में कौन सी साइन है, प्लस। तो हम इसे भी क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो वन प्लस टू कितने हाइड्रोजन हो गए, थ्री। तो हमने यहाँ थ्री लिख दिया। फिर रिएक्टेंट साइड में हाइड्रोजन देखेंगे, इस वाले प्रोडक्ट में हाइड्रोजन नहीं है, सिर्फ यहाँ पर है टू, तो हमने यहाँ पे टू लिख दिया। तो हाइड्रोजन हमने काउंट कर लिए। ऑक्सीजन काउंट करते हैं, ऑक्सीजन है यहाँ पे वन और इस वाले प्रोडक्ट में है फोर, क्योंकि ऑक्सीजन के सबस्क्रिप्ट में कितना है फोर, तो वन प्लस फोर कितना हुआ फाइव। यहाँ कितने ऑक्सीजन है, यहाँ है फोर और यहाँ है वन, तो four plus one again five, तो ऑक्सीजन हमारा बैलेंस्ड है। सल्फर बचा है, सल्फर को भी काउंट कर लेते हैं। सल्फर यहाँ पे आप देख सकते हैं बीच में है एस, तो यहाँ पे भी कोई कोएफिशिएंट नहीं है और सल्फर के भी सबस्क्रिप्ट में कुछ भी नहीं है, इसका मतलब वो है वन। सेम चीज़ यहाँ पे हो रही है, यहाँ कोएफिशिएंट कुछ भी नहीं है और इसके सबस्क्रिप्ट में भी कुछ नहीं है, इसका मतलब सल्फर है वन, तो सल्फर भी बैलेंस्ड है। काउंटिंग हो गई, स्टेप टू हो गया। स्टेप वन में हमने क्या किया, स्केलेटल रिएक्शन लिखा। स्टेप टू में हमने काउंटिंग करी कि रिएक्टेंट और प्रोडक्ट साइड में कौन-कौन से एटम्स कितने हैं। काउंटिंग करने के बाद अभी हमें क्या पता चला कि सल्फर जो है वो बैलेंस्ड है, सल्फर एंड ऑक्सीजन ये दो बैलेंस्ड है, सोडियम और हाइड्रोजन जो है वो बैलेंस्ड नहीं है। तो जब हम बैलेंस करते हैं, हाइड्रोजन के अलावा अगर कोई दूसरा एलिमेंट प्रेजेंट होता है तो आप पहले उसे बैलेंस करने का ट्राई करिए। तो हम यहाँ क्या करेंगे, सोडियम को बैलेंस करेंगे। तो अब सोडियम को कैसे बैलेंस करेंगे, प्रोडक्ट में कितने हैं सोडियम, टू, हम कम नहीं कर सकते, यहाँ रिएक्टेंट में वन है तो प्रोडक्ट को वन बना दे, हम माइनस नहीं कर सकते, हमें नंबर इंक्रीज करना होता है, हम कुछ वहाँ से हटा नहीं सकते because atoms can not be destroyed. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको यहाँ टू बनाना है, तो कैसे टू बनाएंगे, इसके सबस्क्रिप्ट में आप टू नहीं लिख सकते क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो उसका फॉर्मूला चेंज हो जाएगा। हमें जब भी आप बैलेंसिंग कर रहे हैं तो बैलेंसिंग करते वक्त हमेशा आपको ये वाली जो स्पेस है यहाँ सामने जो फॉर्मूला होते हैं या सिम्बॉल्स होते हैं उनके सामने जो स्पेस है यहाँ पे, वहाँ पे आपको नंबर्स लिखने हैं, कोएफिशिएंट ऐड करना है। तो सिंपली हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर टू लिख सकते हैं सामने, क्योंकि सोडियम तो उसी प्रोडक्ट में है ना, यहाँ तो सोडियम है ही नहीं, सिर्फ यहाँ पर है, तो इस सोडियम के आगे हम टू लगा सकते हैं। ऐसा करने से क्या होगा, सोडियम बन जाएगा टू। तो देखते हैं नेक्स्ट स्टेप। स्टेप थ्री में क्या करना है, बैलेंसिंग। ये हमारा स्केलेटल इक्वेशन था और इसे हमने बैलेंस करने का ट्राई किया है। कैसे, सो, आ, जो सोडियम हाइड्रोक्साइड है एन ए ओ एच, उसके सामने टू लगा के, तो हमने लगा दिया यहाँ पे टू, यहाँ पे आपको दिख रहा है टू। अब ये हो गई थर्ड स्टेप कि आप उसे बैलेंस करने का ट्राई करेंगे और फिर से आपको काउंटिंग करनी है टू लगाने के बाद। अब जो आपने कोएफिशिएंट में टू लगाया है वो टू सिर्फ सोडियम के लिए नहीं है, it is applicable to whole formula. ये जो पूरा फॉर्मूला है एन ए ओ एच, उस पूरे फॉर्मूला के लिए वो एप्लीकेबल होता है।
तो अभी हमने प्रोडक्ट में तो कोई कोएफिशिएंट ऐड नहीं किया, तो प्रोडक्ट में जिसकी जितनी क्वांटिटी थी, जितने अमाउंट में वो प्रेजेंट था एटम, उतना ही रहेगा। सिर्फ चेंज कहाँ होने वाला है, रिएक्टेंट साइड में। तो यहाँ पे अब अब हम काउंटिंग कर लेते हैं। सोडियम कितना है, टू, यहाँ पे टू लिख दिया। ऑक्सीजन अब आपको काउंट करना है, तो अब आपको ध्यान देना है कि सामने में क्या लगा हुआ है, टू। तो इस वाले प्रोडक्ट में ऑक्सीजन कितना है, टू, और यहाँ ऑक्सीजन कितना है, फोर। तो टू प्लस फोर कितने हो गए, सिक्स। तो ये हो गया ऑक्सीजन। अब हम हाइड्रोजन काउंट करेंगे। हाइड्रोजन यहाँ पे कितना है, टू, क्योंकि कोएफिशिएंट में यहाँ टू है और यहाँ टू, टू प्लस टू हो गए फोर। और सल्फर जो है वो कोएफिशिएंट तो हमने यहाँ लगाया था ना, तो यहाँ कोई भी चेंज नहीं हुआ, सल्फर है वन। अब हम फिर से देखते हैं, तो यहाँ पर सोडियम तो हमारा बैलेंस हो गया, बट ऑक्सीजन जो है वो सिक्स हो गया और जबकि प्रोडक्ट में है फाइव। हाइड्रोजन फोर है रिएक्टेंट में और प्रोडक्ट में है टू। अब हम ऑक्सीजन को बैलेंस करने की कोशिश करेंगे। जो अभी हमने स्टेप्स करी थी उसे ही हमें रिपीट करते जाना है। तो ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए क्या किया, रिएक्टेंट साइड में एच टू ओ में यहाँ पे टू ऐड कर दिया, ये यहाँ पर कोएफिशिएंट। तो अब जो टोटल नम, अब हम फिर से काउंटिंग करेंगे। अब ये जो हमने एच टू ओ के सामने टू ऐड किया, ये आपको थोड़ा सा वहाँ पे सोचना है कि कहाँ आपको कोएफिशिएंट ऐड करना है। ये आपके ऊपर है, ये इसका नाम ही है हिट एंड ट्रायल मेथड। आपको ट्राई करना है, क्योंकि हो सकता है कुछ बच्चे जो है वो N A two S O four जो सोडियम सल्फेट है, क्योंकि ऑक्सीजन तो यहाँ भी है, तो यहाँ पर भी वो कोई कोएफिशिएंट ऐड कर सकते हैं। वन तो ऑलरेडी है, आप टू नहीं कर सकते, अब मतलब वन नहीं कर सकते, टू कर सकते हैं। बट अगर आप यहाँ टू ऐड करेंगे तो उससे क्या होगा, ये जो कोएफिशिएंट है और जो सबस्क्रिप्ट में नंबर होता है उन वो एक दूसरे से मल्टीप्लिकेशन, जो जो उन दोनों के बीच में मैथमेटिकल ऑपरेशन होता है वो होता है मल्टीप्लिकेशन, यानी टू इंटू फोर हो जाएगा। तो ये ऑक्सीजन हो जाएगा यहाँ पे एट, और यहाँ ऑलरेडी ऑक्सीजन है दो, मतलब दस। तो ये बहुत ज़्यादा नंबर इंक्रीज़ हो रहा है। आपको ट्राई करना है कि आप कम से कम में आप उस इक्वेशन को बैलेंस कर सकें। तो सबसे बेस्ट मेथड क्या है कि अगर आप यहाँ टू ऐड करते हैं इस कोएफिशिएंट में तो ऑक्सीजन आपका बैलेंस हो जाता है। कैसे, अभी हम देखते हैं। अभी हमको फिर से पूरी काउंटिंग करनी पड़ेगी क्योंकि हम हमने जो चेंजेस किए हैं वो हमने रिएक्टेंट साइड में भी टू ऐड किया था और अब हमने प्रोडक्ट साइड में भी एक टू कोएफिशिएंट ऐड किया है। तो वापस से काउंटिंग करना पड़ेगा। तो शुरू करते हैं सोडियम के साथ। सोडियम कितना है यहाँ पे टू और यहाँ कितना है टू।
ऑक्सीजन काउंट करते हैं, यहाँ ऑक्सीजन कितना है? टू, क्योंकि इसके कोएफिशिएंट में टू है। यहाँ ऑक्सीजन कितना है? फोर, तो टू प्लस फोर हो गया सिक्स। प्रोडक्ट में ऑक्सीजन काउंट करते हैं, यहाँ है फोर और यहाँ ऑक्सीजन कितना है? टू, क्योंकि एच टू ओ के कोएफिशिएंट में है टू, जो कि हाइड्रोजन के लिए भी एप्लीकेबल है और ऑक्सीजन के लिए भी एप्लीकेबल है। तो यहाँ हुआ oxygen two, four plus two is six. Hydrogen count करते हैं, ये हाइड्रोजन यहाँ कितना है? यहाँ आपको वन दिख रहा है लेकिन कोएफिशिएंट में कितना है? टू, तो ये टू सोडियम के लिए भी है, ऑक्सीजन के लिए भी है और हाइड्रोजन के लिए भी है। तो हाइड्रोजन कितना हुआ? यहाँ पर है टू और यहाँ पर भी है टू, तो टू प्लस टू हो जाएगा फोर। यहाँ हाइड्रोजन कितना है? हाइड्रोजन सिर्फ इस वाले प्रोडक्ट में है और मैंने आपको क्या कहा था, कोएफिशिएंट एंड सबस्क्रिप्ट अगर है तो उनके बीच में होगा मल्टीप्लिकेशन। तो कोएफिशिएंट में टू है हाइड्रोजन के और सबस्क्रिप्ट में भी टू है, तो टू टू ज़ा हो गया फोर। ठीक है, यही मैथमेटिकल ऑपरेशंस आपको याद रखने हैं, बाकी कुछ इसमें डिफिकल्ट है नहीं, बहुत ईजी है। सल्फर यहाँ पे आप देख सकते हैं, सल्फर यहाँ पर है आपका। सल्फर काउंट करेंगे, सल्फर यहाँ पे कितना है? वन, तो ये हो गया वन। यहाँ पे भी सल्फर कितना है? वन। तो अगर अभी आप देखें इस रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट्स को, तो जो एटम्स है, नंबर ऑफ एटम्स, वो रिएक्टेंट एंड प्रोडक्ट साइड दोनों में बैलेंस्ड है। सोडियम भी दोनों जगह पे दो दो है, ऑक्सीजन छः छः है, हाइड्रोजन फोर एंड फोर है, सल्फर वन एंड वन है। मतलब ये हमारा इक्वेशन अब बैलेंस हो चुका है। आपको इसी तरह से स्टेप्स रिपीट करते जानी है जब तक वो इक्वेशन बैलेंस नहीं हो जाता। तो फाइनली जब आपका इक्वेशन बैलेंस हो जाता है, उसके बाद आपको बैलेंस्ड इक्वेशन लिखना है लास्ट में। तो इस तरह से हम बैलेंस्ड इक्वेशन लिखेंगे, साथ में उन पर्टिकुलर फॉर्मूलाज के नाम लिखेंगे और जो कोएफिशिएंट आपने ऐड किया था वो आ जाएगा बैलेंस्ड इक्वेशन। और वहाँ पे हम फिजिकल स्टेट अगर पॉसिबल होता है तो आपको फिजिकल स्टेट मेंशन करनी है। इसे आप एक बॉक्स में आ, अच्छा सा एक बॉक्स बना सकते हैं लास्ट में, ताकि जब टीचर चेक कर रहा है तो आपने पूरी जो बैलेंसिंग करी है, अगर स्टेप्स में आता है एग्जाम में तो सीधा फिर ध्यान कहाँ पे जाएगा, बैलेंस्ड chemical equation पे, और वो सही है तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे। एग्ज़ाम्स में आपको इन स्टेप्स के साथ सॉल्व करने, अगर सॉल्व स्टेप्स के साथ सॉल्व करने बोला है तभी आपको स्टेप्स परफॉर्म करनी है, अदरवाइज़ आपको डायरेक्ट जो बैलेंस्ड इक्वेशन है वो लिखना होता है। तो इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा।
आई होप आपको बैलेंसिंग समझ में आई है, और अगर आपको समझ में आई है तो मैंने कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल्स मेंशन किए हैं। स्केलेटल इक्वेशंस है ये तीनों, आपको इन्हें बैलेंस करना है और बैलेंस करने के बाद कमेंट सेक्शन में आपको इनके आंसर्स लिख के बताने हैं। सिंपल इक्वेशंस है, सिंप-, अ, अभी सिंपल ही एग्जाम्पल्स लिए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम थोड़े से डिफ़िकल्ट वाले, अ, एग्जाम्पल्स को ट्राई करेंगे बैलेंसिंग करने का। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।